अलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने IQZ5 Android मॉइल फोन में आप जो है Disable Notification Will Recording Setting को आपने यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह Disable Notification Will Recording Setting आपको ब्लू कैसे करती कैसे क्राव आज वीडियो में आपको डीटेव करते हुए अपको चाहरी इस वीडिवीयो में स्थार्ट कर लेते हैं सबिस्थेस पहसले नीचे आदा हिए डिसेबल नोट्फिकेशन विल रिकॉर्डिंग इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको यह बटन दे रखा इस बटन को आपको टैप करना है तो यह बटन आपका ब्लू कुलर में अन हो जाएगा अभी सेटिंग कैसे काम करेगी यह मापको समझा देता हूं देखे दोस्तों जब क अभी भी आप अपने मुवाइल फोन की स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करेंगे आप अपने मुवाइल फोन की तो जब तक आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू रहेगी तो उस बीच में अगर कोई भी नोट्फिकेशन आपके मुवाइल फोन पे आएगा तो आपके मुव प्रच्ट होती है क्योंकि अगर आपके फोन की स्क्रीन के ओपर दिखाई देगा जो की आपकी वह नुटिफिकीशन स्क्रीन रिकॉर्णि में भी एड़ हो जाता है तो इस टींग को अन करने से आपका वह लिक्रीन स्क्रीन के ओपर दिखाई नहीं देगा तो इस सैट्टिंग अइसे काम करती है अब मैं आपको इस एडिकाट त्रीका बताता हूं आपके फोन में इसके लिए आपको मुवाइ सेलेक्ट करना है इससे क्या होता है आपका फोन आपको डायरेक्ली सेटिंग के पेज में लेकर आ जाएगा और नीचे की साइट आपको यह आप्शन मिल जाएगा तो यह मैंने आपको एक शॉटकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंडने का आपके मॉवाइल फोन में